नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों ने कहीं ना कहीं बिहार की आफत बढ़ा दी है, लेकिन ऐसे में सिवान की जनता के लिए अच्छी खबर है। खास करके ज़्यादातर जो लोग हैं वो सिवान से आ रहे थे। सिवान को हॉटस्पॉट भी बना दिया गया था केंद्र सरकार की ओर से, लेकिन सिवान से 5 लोग, अभी अभी खबर निकल के आ रही है कि 5 लोग ठीक हो चुके हैं। तस्वीर देखिए किस तरह के ट्विटर पर बिहार सरकार के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं मंगल पांडे, उन्होंने इस बात की पुष्टि की है। लिखा है, सिवान के 5 कोरोना पॉजिटिव लोग स्वस्थ हुए हैं। बिहार में स्वस्थ हुए कोरोना संक्रमित तो की कुल संख्या 42 हो चुकी है। और अब ये ग्राफिक्स के जरिए तस्वीरें कहीं ना कहीं जो लोग चिंता में होंगे, कल एक दिन की अगर हम बात करें तो एक दिन में कल कुल 11 पॉजिटिव मरीज़ प्राप्त हुए थे पूरे बिहार भर में। सिवान से भी निकल के आए थे और भी जो अन्य जिलों के ग्राफिक्स के माध्यम से आपको तस्वीर दिखा रहा है कैसे कैसे। मुंगेर की अगर हम बात करें तो 17 लोग वहाँ संक्रमित हुए थे। कुल मिलाकर 2 मौतें हुई हैं बिहार में। जो आंकड़ा कल तक एक था, आज एक और बढ़ गया है। वैशाली जिले से खबर निकल के आई थी जहां पर 35 वर्षीय एक युवक की मृत्यु हो गई थी कोरोना पॉजिटिव संक्रमण के से संक्रमित होने के बाद। और ये तस्वीरें जो आप देख रहे होंगे, बिहार के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं मंगल पांडे, उन्होंने पुष्टि की है और ये बताया है कि अगर हम बात करें सिवान की तो सिवान में काफ़ी सारे जो लोग हैं वो संक्रमित हैं। लेकिन अब अगर हम सिवान की डेटाज की ओर देखेंगे तो 29 कंफर्म केस निकल के आए थे, इसमें से 17 लोग रिकवर हो चुके हैं, यानी कि कुल 12 लोग अभी और संक्रमण से संक्रमित है। ऐसे में बिहार के लोग जो कहीं ना कहीं डर रहे थे, उनके लिए डरने की बात नहीं है। अगर हम पटना की भी बात करें तो पटना में भी 5 केसेस निकल के आए थे, पांचों ही ठीक हो चुके हैं लोग। लेकिन अब जो डेटाज हैं, हम जिस वक्त आपको डेटा बतलाते रहते हैं उसी वक्त वो डेटाज जो हैं वो पुराने हो चुके होते हैं, यानी कि संख्याएं अगर हम देश में बात करें तो 13,000 से अधिक संक्रमित मरीज हो चुके हैं। हालांकि ठीक होने वाले जो लोग हैं उनकी तादाद भी लगातार बढ़ती जा रही है। ये एक अच्छी खबर है। और अगर हम बिहार के संदर्भ में देखें तो बिहार भी अब आगे बढ़ रहा है। कुल 42 लोग अब तक ठीक हो चुके हैं और ये एक अच्छी बात है। अगर हम सरकार के प्रधान सचिव की बात करें स्वास्थ्य विभाग की, तो संजय कुमार वो भी लगातार अपने ट्विटर के माध्यम से लोगों को ये जानकारी साझा कर रहे हैं। ऐसे में देखने वाली बात यह है कि अब जब जांच की जो रफ्तार है वो बढ़ रही है, लोगों के घर को सैनिटाइज किया जा रहा है, जितने काम है सरकार द्वारा किए जा रहे हैं, ऐसे में आपसे उम्मीद है कि आप अपने घरों में सुरक्षित रहेंगे, सतर्क रहेंगे, क्योंकि आज बिहार के पुलिस महानिदेशक गुप्तेश्वर पांडे ने भी चेता दिया है उन लोगों को कि यदि आप डॉक्टर्स की टीम पर हमला करेंगे, यदि आप पुलिस की टीम पर हमला करेंगे तो बिल्कुल बख्शे नहीं जाएंगे, सरकार आप पर कार्रवाई करेगी, आपको जेल में डाल देगी। तो इसलिए आप सतर्क रहें, सावधान रहें। पुलिस हो या फिर डॉक्टर्स हो, उन सभी की टीम आपके लिए ही है। अब घर घर तक डॉक्टर्स की टीम जा रही है स्क्रीनिंग करने के लिए कुछ जिलों में। उम्मीद है जल्द ही हम बिहार में कोरोना को मात देंगे और संक्रमित मरीजों की जो संख्या है वो एक दिन ऐसा आएगा जब पूरी तरीके से शून्य हो जाएगा। आप LiveCities देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।